हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों ने accountancy के सब्जेक्ट में Goods टर्म के बारे में ज़रूर सुना होगा, पर क्या आपको पता है ये जो टर्म है Goods, इसकी मीनिंग क्या होती है? अगर नहीं पता तो हमारे साथ बने रहिए इस वीडियो के एंड तक। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सूरज कुमार गुप्ता और आप देख रहे हैं YouTube channel of Knowledge Campus. Let's start. Accountancy के सब्जेक्ट में ये जो टर्म है Goods, इसकी मीनिंग होती है बिजनेस के प्रोडक्ट जिनमें बिजनेस डील कर रही है, यानी कि इसे हम लोग प्रॉपर टर्म में मर्चेंडाइज भी बोल सकते हैं। तो Goods की मीनिंग होती है बिजनेस जिन प्रोडक्ट्स में डील कर रही है, जिन प्रोडक्ट्स में ट्रेड कर रही है, इसे हम लोग बोलते हैं Goods. इसे दूसरे आसान शब्दों में अगर हम लोग समझे तो कोई भी चीज जो बिजनेस रीसेल करने के लिए परचेस करती है उसे हम लोग बिजनेस में Goods बोलते हैं। यानी Goods किसी भी बिजनेस में क्यों खरीदा जाता है? खुद के सेल्फ यूज करने के लिए या सेल्फ कंजम्पशन के लिए नहीं, बल्कि रीसेल करने के लिए। तो purpose of buying the goods is to resell it to the customers. तो Goods की मतलब बिजनेस के प्रोडक्ट, बिजनेस के मर्चेंडाइज जिसे बिजनेस ने रीसेल करने के लिए खरीदा है। आई होप अब आप लोगों को समझ आ गया होगा कि Goods की मीनिंग क्या होती है अकाउंट्स में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी इसे जरूर शेयर कीजिए और इसी तरीके के रेगुलर अपडेट्स के लिए, इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। Thank you so much, bye bye, take care.